हेलो एवरीवन, मैं हूं ANISHA, COOKWITHANISHA में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं बहुत ही टेस्टी खट्टा मीठा मार्केट स्टाइल aam papad की recipe, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, बच्चों से बड़े तक सभी का फेवरेट होता है और मार्केट में ये बहुत ही महंगा मिलता है। तो आज हम इसको घर में ही बहुत इजी वे से बनाएंगे। 10 से 15 मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है, बिना धूप, बिना किसी झंझट, बिना चिपचिपाहट के। इसको हम साल भर किस तरह स्टोर करेंगे, ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बताने वाली हूँ आगे। और ये देखिए कितना ट्रांसपेरेंट हमारा aam papad बन के तैयार हुआ है। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और चलिए अब हम वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है 1 किलो आम का पल्प। ये पल्प 1 किलो है पूरा, और इसको मैंने आम को अच्छे से छील के उसका पल्प निकाल लिया है। और इसको हम मिक्सर ग्राइंडर के जार में डाल देंगे, सारे ट्रांसफ़र कर देंगे पल्प को और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। और जैसे अभी बाज़ार में बहुत तरह के आम मिलते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे घर में खट्टा आम भी आ जाता है तो वो कोई खाना नहीं चाहता है, तो हम क्या करेंगे, उसका aam papad आराम से बना सकते हैं, जिसका आम का भी यूज हो जाए और जो है हमारा aam papad भी बन जाए। तो यहाँ मैंने सारे आम के पल्प ग्राइंडर में डाल दिए हैं और इसमें मैं डाल दूँगी 1 कप भर के चीनी। और आप चाहें तो चीनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं मिठास, और वो आम के खटास पर भी डिपेंड करता है कि आम कितना ज़्यादा खट्टा या मीठा है, तो उस तरह से भी चीनी एडजस्ट हो सकता है। मेरा आम ज़्यादा खट्टा नहीं था इसलिए मैंने केवल 1 कप चीनी डाला है और इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा से ग्राइंड होके इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। इसमें ध्यान रखिएगा कि कोई गुठली ना हो, क्योंकि अगर गुठली रहेगा तो aam papad बनाने में बहुत दिक्कत आएगी। तो बहुत स्मूथ ये पेस्ट होना चाहिए और इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, बिना पानी के इसको ग्राइंड करें, तभी तो ये साल भर तक चलेगा। अगर पानी डाल देंगे तो फिर ये साल भर नहीं चलेगा। तो अब हम चला देंगे इसको, गैस पे चढ़ा देंगे और मीडियम से लो फ्लेम पर ही हमें इसको पकाना है, नहीं तो ये नीचे बैठ जाता है और फिर जल जाएगा नीचे से। तो इसलिए इसको आराम से चलाते रहें मीडियम टू लो फ्लेम पे। और ये देखिए कितना अच्छा पेस्ट हमारा तैयार हुआ है, इसमें एक भी गुठली नहीं है, बहुत अच्छे से ये तैयार हो चुका है। तो अब इसको हम पकाते जाएंगे। यहाँ देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो चुके हैं।
तो इस तरह से हमें इसको चलाते जाना है और ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छींटे उड़ता है इसका, तो बहुत आराम आराम से इसको हैंडल कीजिए ताकि आप पके भी ना, बहुत उड़ने लगता है तो आप आगे से कोई थाली या इसका कवर ले सकते हैं जिससे ये आपके ऊपर ना आए, बहुत ज़्यादा ये उछलता है। तो यहाँ मैंने क्या किया है, तो ये बहुत उड़ रहा था तो मैंने इसको पीछे वाले गैस पे, चूल्हे पे शिफ्ट कर दिया है ताकि मेरा हाथ ना पके और ये आराम से अपना जो है ये भी पकता रहे धीरे धीरे। तो ये देखिए इसी तरह से हमको इसे चलाते रहना है। 10 से 15 मिनट में ये बन के तैयार हो चुका हो जाता है। बहुत आराम से ये बन जाता है, ज़्यादा मेहनत भी हमें नहीं करनी पड़ती है, बहुत ही आराम से ये तैयार हो जाता है। और ये देखिए अब धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगा है क्योंकि हमने इसमें पानी तो डाला नहीं था, तो ये आम का जो पानी है या चीनी है वो जितना देर लगेगा उसको गाढ़ा होने में, बस उतना ही टाइम हमें लगता है। तो ये कढ़ाई पर भी डिपेंड करता है कि कितना मोटा है और आपके चूल्हे के फ्लेम पर भी डिपेंड करता है। तो ये देखिए ये कितना उछल रहा है ना, तो इसी तरह हमें इसको पका लेना है। और मेरी मम्मी इसको दो तरह से बनाती थी, एक तो धूप में बनाती थी जो बिना गैस पे चढ़ाए हुए उसको बनाते हैं, और एक इसी तरह से बनाती थी। दोनों तरह से बनाती थी। जब बारिश होने लगता था और आम सब ख़राब होने लगता था तो फिर इस तरह बनाती थी, क्योंकि उसमें धूप की कोई ज़रूरत नहीं होती है, बहुत टेस्टी बन जाता है। और ये मेरा फेवरेट था, मुझे बहुत पसंद था ये, जो इसको पका के बनाते हैं तो बहुत अच्छा लगता था मुझे, टॉफ़ी के जैसे मुझे खट्टा मीठा लगता था, मैं बहुत खाती थी। तो मैं भी इसी तरह से बनाना प्रेफर करती हूँ ताकि धूप का भी कोई झंझट ना रहे कि बस हमें बहुत ज़्यादा धूप चाहिए। और आजकल तो जो हम लोग बिल्डिंग में रहते हैं तो यहाँ पे धूप भी उतनी ज़्यादा तो नहीं रहती है, बालकनी में आती है थोड़ी बहुत धूप, तो उसी में हमको सुखाना होता है। तो इसी तरह से आप बनाएं तो इसके लिए आपको ज़्यादा धूप की भी ज़रूरत नहीं है, हल्का हल्का धूप लगे या फिर आप पंखे में भी इसको आराम से सुखा सकते हैं, बहुत टेस्टी बनता है ये। तो ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है और साइनी भी होने लगा है। जैसे जैसे ये गाढ़ा होगा उतना ही साइनी हो जाएगा। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक नींबू का रस। जो नींबू का रस है वो इसको और सॉफ्ट बनाएगा, नहीं तो इसमें चीनी है ना, तो चीनी जो क्रिस्टलाइज हो जाएगी तो फिर ये टाइट हो जाएगा। तो जो नींबू का रस हमने डाला है वो इसको टाइट नहीं होने देगा और थोड़ा सा हल्का सा खटास भी इसमें लाएगा। आप चाहें तो यहाँ पर इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं। मैं काला नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं व्रत में भी इसका यूज करती हूँ या फिर जो है इसका मिठाई में आप यूज करेंगे तो अगर काला नमक डाल देंगे तो फिर उसका हम यूज मिठाई में या व्रत में नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए कितना शाइनी ये हो चुका है। तो आइए तब तक हम क्या करते हैं, तो हम इसके लिए प्लेट तैयार कर लेंगे ताकि हम जो है इसको जब ये अच्छे से पक जाए तो फिर हमें इसको पोर करना होगा। तो तुरंत तुरंत ये पोर करना होता है, नहीं तो ये जम जाएगा। तो हम जो यहाँ पर थाली तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने तीन थाली ले लिया है स्टील का और इसमें हम घी से इसको ग्रीस कर देंगे। स्टील का ही थाली लें इसके लिए, या ट्रे हो तो वो ले लें। और ये फाइबर वाले थाली बिल्कुल भी यूज ना करें क्योंकि बहुत जल ज़्यादा गर्म होता है आम, तो बहुत ज़्यादा जो ये गर्म होता है तो उसमें चिपक जाएगा। तो स्टील का ही लें। और घी लगाने से ये क्या होता है, बहुत आराम से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है निकलते समय और ना टूटता है। तो इसलिए इसको हम मैंने घी से ग्रीस कर लिया है तीनों थाली को। तो अब चलिए ये देखिए हम देख लेते हैं कि हमारा आम तैयार हुआ है कि नहीं। ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। तो इससे ज़्यादा हमको इसे गाढ़ा नहीं करना है, ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो फिर वो भी अच्छा नहीं होगा। तो इसको हम चेक कर लेंगे कि ये हमारा आम पक गया है या नहीं पका है। ना हमें ज़्यादा लिक्विड ही रखना है और ना ही हमें इसको ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो हम इसको चेक कर लेंगे। तो इसको चेक करने के लिए इस तरह से इसको उठाइए और इसको अपने उंगली से देख लीजिए, ये एक तार की चाशनी जैसी बन रही है। तो इसका मतलब हमारा जो aam ka papad का लिक्विड है वो बनके तैयार हो चुका है। तो अब मैंने गैस स्टोव बंद कर दिया है और इसको हम थाली में पोर कर लेंगे, जिससे ये और बहुत जल्दी से इसको निकालना है ताकि ये जमे ना कढ़ाई में। तो इस तरह से हम निकाल लेंगे। और इसको देखने का एक ये भी है, ये देखिए बिना इसको हिलाए डुलाए अच्छे से फैल रहा है। और केवल हमें इसे हिलाना है, ना स्पैचुला चलाना है ना कुछ करना है, ये चारों तरफ अपने आप घूमता रहता है। तो ये देखिए इस तरह। और ये मोटा भी है, ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है। ज़्यादा मोटा हो जाएगा तो वो भी सूखने में भी दिक्कत होगा और उतना अच्छा भी नहीं लगता है। ज़्यादा पतला हो जाएगा तो वो भी चिपक जाएगा अंदर से और टूट जाएगा। तो ये देखिए कितना अच्छा इसका कंसिस्टेंसी है, ना ज़्यादा पतला है ना मोटा है। इसी तरह से हमको इसे तीनों थाली में मैंने फैला लिया है। बहुत अच्छा सा ये फैल चुका है। और आप चाहें तो इस तरह से इस पर जो दूध ढकने की जाली होती है वो रख के इसको आप धूप में डाल सकते हैं। बस दो दिन या एक दिन इसको लगता है। एक दिन में ये इस तरह से हुआ है। इसको थोड़ा सा और मैंने दूसरे दिन भी सुखा दिया तो ये देखिए कितना अच्छा हो गया है। अब मैं आपको इसको छुड़ाने का ट्रिक बताऊंगी। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, नाइफ़ को चारों तरफ इस तरह से घुमा लेना है जिससे इसका किनारा छूट जाए बस। और जहाँ से एक बार किनारा छूट जाएगा फिर हम इसको पकड़ के ये देखिए इस तरह से आराम से निकाल सकते हैं। और ये देखिए कितना शाइनी और कितना ट्रांसपेरेंट बन के हमारा aam papad तैयार हुआ है कि इसके अंदर से मेरा हथेली भी दिख रहा है। बहुत ही शाइनी ये बन के तैयार हुआ है और ये चिपक भी नहीं रहा है। बहुत टेस्टी लगता है ये खाने में और थाली के नीचे भी कुछ नहीं चिपका है। तो अब मैं आपको इसको काट के दिखाती हूँ कि किस तरह से हम इसको काट सकते हैं। आप अपने हिसाब से भी इसको काट सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। तो इसके हम लंबे लंबे स्ट्रिप काट लेते हैं जिससे ये देखने में भी अच्छा लगे, जिससे बच्चों को और बहुत ज़्यादा पसंद आता है। जब उनको रोल करके कुछ दीजिए तो बहुत पसंद आता है उनको खाने में और स्टोर करने में भी आसानी होता है। जब वो रोल करके हम रखते हैं तो एक निकालिए और जिसको देना है तो आप दे दीजिए आराम से, ज़्यादा तोड़ना नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए इसको हम इस तरह से इसको दबाते हुए रोल कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर बना लिया है। और ऐसे ही जितना भी हमारा aam papad का ये मैंने काट के रखा है पीसेस, उसको भी हम रोल करते जाएंगे और इसको हम रखते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे aam papad के रोल बना लिए हैं और जितना भी हमारे पास है सबका इसी तरह से हम बना के रख लेंगे। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अब आप भी ट्राई ज़रूर कीजिएगा कि घर में ये कितने आसानी से बन जाता है। और मैं आप, आपको दूसरे तरह से भी काट के दिखा रही हूँ कि इसको हम चौकोर पीसेस में भी काट सकते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी आपको पसंद हो उस हिसाब से आप इसको काट के रख सकते हैं। ये देखिए ये लंबा लंबा पट्टी मैंने इस तरह से निकाल लिया है और इसको इस तरह से चौकोर आकार में भी हम काट के रख सकते हैं। ये मिठाई में भी बहुत काम आता है। यहाँ बंगाल में जो है इसी के अंदर संदेश जो होता है उसको डाल के और उसको रैप करके बनाया जाता है। अभी बहुत ज़्यादा यहाँ पर वो फेमस है मिठाई। मैं आपको उसकी भी रेसिपी बना के ज़रूर दिखाऊंगी। तो ये लीजिए तैयार हो चुका है हमारा aam papad रोल और पट्टी। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरी रेसिपी को शेयर करें ताकि दूसरे भी इसे आराम से बना सकें बिना किसी मेहनत, बिना ज़्यादा सामान के। केवल आम और चीनी इसके लिए चाहिए और 10 से 15 मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। तो अगर आप इसको साल भर स्टोर करके रखना चाहते हैं तो एक दो धूप इसको और लगा दें ताकि ये अच्छे से सूख जाए और ये ख़राब ना हो। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching my video. जय माता दी।